ओके, तो फाइनली हमारे original tribal chief Roman Reigns का रिटर्न हो चुका है आज के SmackDown पे। साथ ही साथ डब्ल्यूडब्ल्यू ने Roman Reigns के लिए बैड ब्लड के अंदर एक मैच ऑफिशियल कर दिया। इसके अलावा Roman Reigns ने भाई पूरी ब्लड लाइन को तबाह कर दिया आज के SmackDown के ऊपर। सारा कुछ इस वीडियो के अंदर मैं डिस्कस करने वाला हूँ। बस उससे पहले आप लोग अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब तो बनता ही है। देखो सबसे पहले तो आज का SmackDown WWE ने लिटरली इतना ज्यादा अमेजिंग बुक किया, मतलब एक एक चीज डब्ल्यूडब्ल्यू ने बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बुक करी। अगर आप किसी पेपर व्यू से भी आज का SmackDown कंपेयर करोगे ना तो आपको बिल्कुल शिकायत नहीं मिलेगी। इतना ज्यादा एक्सट्रीम लेवल पर डब्ल्यूडब्ल्यू ने आज का SmackDown बुक किया है। अब देखो वैसे तो आज के शो पे काफी कुछ हुआ, बट इस वीडियो के अंदर मैं आपको Roman Reigns और ब्लड लाइन के बीच जो भी कुछ हुआ सारा कुछ बताने वाला हूं। सबसे पहले शो की स्टार्टिंग में हमको कोडी रोड वर्सेस सोलो सिकोवा के बीच में स्टील केज मैच देखने को मिलता है, जो कि डब्ल्यूडब्ल्यू ने वैसे तो मेन इवेंट के लिए ऑफिशियल किया था, बट ये शो की स्टार्टिंग में ही हमको देखने को मिल जाता है। मैच की अगर बात करें तो भाई लिटरली इतना ज्यादा कमाल का मैच था। वैसे भी स्टील केज मैच आपको पता है कि डब्ल्यूडब्ल्यू काफी अच्छे बुक करती है और स्पेशली ये तो चैंपियनशिप के लिए मैच था और कोडी रोड और सोलो सिकोवा की जो स्टोरी लाइन चले आ रही है उसके हिसाब से भी डब्ल्यूडब्ल्यू ने काफी अमेजिंग मैच बुक किया। कोडी रोड भी काफी अच्छा रेसल कर रहे थे। सोलो सिकोवा लिटरली मैच की स्टार्टिंग से कोडी रोड के ऊपर कंट्रोल बना के रखते हैं, बट कोडी रोड को आज की SmackDown के ऊपर अपनी चैंपियनशिप रिटेन करनी थी, तो लास्ट में दो क्रॉस रोड लगाने के बाद कोडी रोड जो है वो अपनी चैंपियनशिप रिटेन कर लेते हैं। अब कोडी रोड तो यहाँ पे अपनी चैंपियनशिप जीत के सेलिब्रेट कर रहे होते हैं, बट इतने में हमको वहां पे बैड ब्लड लाइन देखने को मिलती है। और भाई क्या ही मोमेंट था वो जब तीनों ब्लड लाइन के जो मेंबर है वो स्टील केज के ऊपर से एक साथ चढ़ के आ रहा होता है, फिर पीछे तो सोलो सिकोवा जो है समन स्पाइक लगाता है कोडी रोड को और उसके बाद सारे ब्लड लाइन के मेंबर जो है वो मिलकर कोडी रोड को बजाने लगते हैं और जेकब फाटू जो है वो स्टील केज के ऊपर चढ़ जाते हैं। वहां से पता नहीं वो सुसाइड डाइव लगाने वाले थे या स्प्लैश लगाने वाले थे, बट कुछ ना कुछ ऐसा ही करने के लिए वहां पे चढ़े थे। बट इतने में ही वहां पे हमारे original tribal chief Roman Reigns का थीम सॉन्ग हिट होता है और जैसे ही Roman Reigns निकल के आते हैं, जेकब फाटू जो स्टील केज के ऊपर चढ़े हुए थे भाई वो तो पता नहीं वहीं से कहीं गायब हो लेते हैं और Roman Reigns स्टील केज के अंदर आते हैं। और भाई वो क्या मोमेंट था जब Roman Reigns ने स्टील केज का दरवाजा पकड़ा और ऐसे बंद कर लिया। मतलब ऐसा दिखाया Roman Reigns ने कि भाई मैं तुम्हारे साथ यहाँ पे बंद नहीं हूँ, तुम मेरे साथ यहाँ पे फंस गए हो। इसके बाद फिर Roman Reigns ब्लड लाइन के ऊपर टूट पड़ता है, टोमा टांगा टांगा लोआ को भाई इतनी बुरी तरह से बजाते हैं और सोलो सिकोवा पीछे से अटैक करके Roman Reigns को टेक डाउन कर लेते हैं। बट तभी कोडी रोड Roman Reigns की मदद करने आ जाता है। फिर कोडी रोड और Roman Reigns मिलकर दोनों टामा टोंगा टोंगा लोआ को बहुत बुरी तरह से बजाते हैं। सोलो सिकोवा तो कहीं कट ही लेते हैं। Roman Reigns स्पेयर लगाते हैं टोंगा लोआ का और कोडी रोड अपना क्रॉस रोड लगाता है टामा टोंगा को। इसके बाद क्या होता है, हमको एक मूवमेंट देखने को मिलता है जहां पे जेकब फाटू और Roman Reigns एक ही रिंग के अंदर है, दोनों स्टील केज के अंदर है और देख के लग रहा था कि या तो Roman Reigns अपना पिछली बार का बदला ले लेंगे जेकब फाटू से या फिर जेकब फाटू फिर से Roman Reigns को बजा देंगे। बट इतने में होता क्या है कि सोलो सिकोवा पकड़ के जेकब फाटू को बाहर खींच लेता है और वहां से जाने की तैयारी करने लगता है। बट जाते जाते सोलो सिकोवा कुछ ऐसे टीज कर जाता है कि भाई अभी ये खत्म नहीं हुआ, कुछ ना कुछ आगे होने वाला है। फिर बैक स्टेज से हमको निक ऑल्डिस से पता चलता है कि सोलो सिकोवा ने टैग टीम मैच के लिए चैलेंज कर दिया Roman Reigns और कोडी रोड को। इसके बाद कोडी रोड निक ऑल्डिस के पास आते हैं। कोडी रोड बोलते हैं कि भाई मुझे ब्लड लाइन के चक्कर में नहीं पड़ना है, इतना टाइम मैं पहले ही ब्लड लाइन के चक्कर में बर्बाद कर चुका भाई मुझे इनके फैमिली मैटर में नहीं पड़ना, मैं इस चीज से बिल्कुल बाहर हूं, मुझे कोई मैच वैच रेसल नहीं करना। तो कोडी रोड तो वहां पे साफ साफ मना कर देते हैं। इसके बाद क्या होता है, निक ऑल्डिस कॉन्ट्रैक्ट लेकर Roman Reigns के पास जाते हैं। Roman Reigns बोलते हैं कि भाई जो भी कुछ है मैं मेन इवेंट में बता दूंगा सारा। इसके बाद जब शो का मेन इवेंट आता है तो वहां पर Roman Reigns ये चीज बताते हैं कि भाई डब्ल्यूडब्ल्यू के अंदर सिर्फ एक ही ट्राइबल चीफ है और वो तुम्हारे सामने खड़ा है Roman Reigns. चाहे मेरे पास उला फाला माला हो या ना हो, डब्ल्यूडब्ल्यू का ओरिजिनल ट्राइबल चीफ और ओनली ट्राइबल चीफ सिर्फ़ मैं हूँ Roman Reigns. और उसके बाद वो ये भी बोलते हैं कि डब्ल्यू डब्ल्यू उनकी है, ये रिंग उनकी है, और जो ब्लड लाइन के साथ जो पंगा चल रहा है वो भी उनका तो उनको कोडी रोड की या किसी और की मदद की ज़रूरत नहीं है, जो भी ब्लड लाइन के साथ वो पंगा है वो अपना आप संभाल लेंगे। मतलब Roman Reigns ने बिल्कुल क्लियर कर दिया था कि भाई उनको ब्लड लाइन से लड़ने के लिए किसी भी पार्टनर वार्टनर की ज़रूरत नहीं है, वो अकेले ही काफ़ी है। इसके बाद क्या होता है, कोडी रोड का थीम सॉन्ग हिट होता है, कोडी रोड निकल के आता है, कोडी रोड Roman Reigns से कहते हैं कि भाई देखो ये डब्ल्यू डब्ल्यू तुम्हारी थी, बट अभी के टाइम में डब्ल्यू डब्ल्यू मेरी है, जब से मैंने तुमको रेसलमेनिया के अंदर हराया। और इतना क्या क्या कोडी रोड जो है वो माइक फेंक देता है। इसके बाद Roman Reigns भी माइक फेंक देता है। अब ऐसा लग रहा था कि इन दोनों में आपस में कुछ होने वाला है, एक दूसरे में बजाने वाला है, क्योंकि भाई इनकी राइवलरी कैसी रही है हम सबको पता है। बट इतने में क्या होता है, पीछे से सोलो सिकोवा और जेकब फाटो निकल के आ जाता है और पीछे से Roman Reigns और कोडी रोड के ऊपर टांगा लोआ टामा टोंगा आके अटैक कर देते हैं। बट कोडी रोड और Roman Reigns मिलकर संभाल लेते हैं। Roman Reigns अपनी स्पेल लगाते हैं, कोडी रोड अपना कोडी कटर लगाता है। इसके बाद Roman Reigns जो है वो कॉन्ट्रैक्ट उठाते हैं और कॉन्ट्रैक्ट को साइन कर देते हैं। इसके बाद कोडी रोड को वो देते हैं, कोडी रोड भी साइन कर देते हैं। और डब्ल्यू डब्ल्यू ने भाई बिल्कुल इंपॉसिबल मैच ऑफिशियल कर दिया बैड ब्लड के अंदर। हमको कोडी रोड और Roman Reigns एक टीम के अंदर देखने को मिलने वाला है। एक चीज़ मैं गारंटी से कह सकता हूँ कि भाई डब्ल्यू डब्ल्यू के किसी भी फ़ैन ने ये नहीं सोचा होगा कि डब्ल्यू डब्ल्यू कोडी रोड और Roman Reigns को एक टीम के अंदर रख सकती है। पर भाई आज के SmackDown के ऊपर डब्ल्यू डब्ल्यू ने ये चीज़ बिल्कुल ऑफिशियल कर दी और अब हमको बैड ब्लड के अंदर Roman Reigns and Cody Rhodes versus Solo Sikoa and Jacob Fatu के बीच में टैग टीम मैच देखने को मिलने वाला है। और इस मैच की वजह से भाई जो बैड ब्लड की हाइप थी वो इतनी ज़्यादा बढ़ गई ना, और क्या कुछ हो सकता है यार इस मैच के अंदर, मतलब Roman Reigns Cody रोड को भी बजा सकते हैं, हमको वहाँ पर रॉक का रिटर्न भी देखने को मिल सकता है, कोडी रोड Roman Reigns को भी बजा सकते हैं। भाई इतना कुछ डब्ल्यू डब्ल्यू इस मैच के अंदर करवा सकती है ना, मैं तो सोच सोच के पागल हो रहा हूँ लिटरली। बाकी अभी बैड ब्लड को थोड़ा टाइम है, हो सकता है डब्ल्यू डब्ल्यू आने वाले SmackDown के ऊपर इसमें और ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ें हमको दिखा दे, बट मैच तो उनके बीच में ऑफिशियल हो चुका है और बैड ब्लड के अंदर हमको इनके बीच में टैग टीम मैच देखने को मिलने वाला है। बाकी इसी के साथ आज का SmackDown का शो खत्म हो जाता है। भाई लिटरली आज का SmackDown बिल्कुल बवाल था। आपको कैसा लगा आज का शो मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बता देना। फ़िलहाल ये वीडियो करता है खत्म, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे वीडियो के अंदर, तब तक के लिए टेक।